नमस्कार आप देख रहें इंडियन प्राइम न्यूज और मैं आपके साथ विजया दो तो चलते इस वक्त की बड़ी खबर की हो लखीन पूर कान पर S.I.T. रिपोर्ट आने के बाद पूर अग्रह राजिमंत रिया जै मिश्टर टेईनी के इस्तिफे की मांग हो रही है मामले में अजै मिश्टर टेईनी के बेटे अजै मिश्टर मुख्य आरोपी हैं S.I.T. रिपोर्ट को लेकर एक पत्रकार ने जब अजै मिश्टर टेईनी से सवाल किया तो वो बस सलूगी पर आ गए जैसे की पुरे देश श्यांता है उत्तर प्रदेश की लखीम पूर खेरी में अजै मिश्टर टेईनी के पुत्र ने जीब से कुचल कर किसानों को मार डाला था घटना से पुरे देश की अंतरा आत्मा को छंजोर दिया था SIT की टीम रिपोर्ट में ग्रहराज्य मंत्री अजै मिश्ट दोसी पाए जाने और माननी सुप्रीम कोट हस्ता छेप के पावजूत अब तक केंद्रिये ग्रहराज्य मंत्री के खिलाफ कोई कारवाई नहीं होने और पत्रकार द्वरा सवाल पुशने पर काली गलोश करने अमादा हो गए इसी के विरोध में कॉंग्रेस पार्टी जला अत्यश अभिशेक सिंग राणा कॉंग्रेस कार्याले से डाक खाना होते हुए टीम कार्याले पहुचे और केंद्रि ग्रह मंत्री अजै मिश्ट के खिलाफ अपनी अवाज बुलंद करते हुए अजै मिश्ट को बरखास्त करो पत्रकारों के सम्मान में कॉंग्रेस मैदान में नारा देती हुए एस्ज़नों को ग्यातन सौपा ग्रो रिपोर्ट आइपी आन जानता ही कि रखीमपोर में कितरा नघ्र्गार हुए कि सानक उपर गाड़ित चड़ाई गई उसके बाद भी पुलिस में हिदा हवाली की परसासन ने हिदा हवाली करके उनको बचाय रखा जब पागरेश के लोग सड़क पे उतरे परसासन के उपर कोई कारवाई नहीं कर रहा है परसासन उनके उपर कोई कारवाई नहीं कर रहा है, उनका इतना ज्यादा मनोबल बढ़ गया है कि वो सब के साथ बत्वीजी कर रहे हैं, अभी पत्रकारों के साथ अबस्ता की वो, कल वीडियो वाइरल हुआ, ऐसे बेक्ट को मंत्री रहने का कोई अधिकार नहीं है, हम आज महामहिन राश्ट्र पत्महोदे को गयापन देने आये हैं, हम मांग कर रहे हैं इस गयापन के माध्यन से कि एसे बेक्ट को तकार बर्खास करके उनके उपर कानूनी कारवाई की जाए कर रहे हैं? झाल झाल